प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा पाँच की ईवीएस की वर्कशीट नंबर तेरह करेंगे। वर्कशीट नंबर तेरह बच्चों ईवीएस की वर्कशीट है फ्रॉम टेस्टिंग टू डाइजेस्टिंग। तो बच्चों, हम डाइजेस्टिव सिस्टम के बारे में स्टडी करेंगे आज, पाचन तंत्र। नमस्ते प्यारे बच्चों, अपने मनपसंद खाने का नाम सुनते ही हमारे मुंह में पानी आ जाता है और हम मनपसंद खाने को गप से अपने मुंह में डाल लेते हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि मुंह में खाना डालने के बाद खाना कहाँ जाता है? आइए नीचे दी गई कविता के माध्यम से हम लोग अपने शरीर के पाचन तंत्र के बारे बारे में जानते हैं। तो देखिए बच्चों, स्वादिष्ट भोजन मुंह में डालो, दांतों से फिर चबाकर खा लो, खाते खाते आई लार, खाना चला ग्रास नली के पार, खाना धीरे धीरे नीचे आए, पेट में जाकर पेट भर जाए, छोटी आंत खाना पचाए, पच के खाना आगे जाए, बड़ी आंत से होते होते मलद्वार अपाचित भोजन बाहर भगाए। तो बच्चों देखिए, कविता के आधार पर पाचन तंत्र से संबंधित अंगों के नाम क्रमानुसार लिखिए। तो पहला आप क्या लिखेंगे बच्चों, मुंह के अंदर यहाँ पर जो है भोजन छोटे छोटे टुकड़ों में बांट दिया जाता है। दूसरा आप लिखेंगे भोजन नली, ये जो है भोजन नली है, भोजन नली। उसके बाद तीसरा अमाशय अथवा पेट, अमाशय, ये है अमाशय तीन नंबर पर। फिर चार नंबर पर है बच्चों छोटी आंत, इसको हम अक्षुद्रांतर बोलते हैं, अक्षुद्रांतर या छोटी आंत भी आप लिख सकते हैं। उसके बाद है बच्चों छः नंबर इन्होंने गलत दिया हुआ है, ये पाँच नंबर होना चाहिए, ये पाँच, ये छः। पाँच नंबर पर है वृद्धांतर, वृद्धांतर या बड़ी आंत, बड़ी आंत भी लिख सकते हैं आप। और छः नंबर पर गुदा, ये सबसे लास्ट पार्ट होता है पाचन तंत्र का, गुदा। तो इस तरह से आप ये नोट कर सकते हैं। उसके बाद देखिए बच्चों, आपने ऊपर दी गई कविता से सीखा कि पाचन क्रिया में बहुत से अंग सहायता करते हैं। प्रत्येक अंग का मिलान करके मिलान उसके द्वारा किए जाने वाले कार्य से कीजिए। मुंह क्या करता बच्चों, मुंह का मिलान हम करेंगे इसके साथ, ये वाला हिस्सा, इसमें भोजन के छोटे-छोटे बड़े टुकड़ों को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ दिया जाता है। ग्रास नली, ग्रास नली क्या करती है, ग्रास नली इसके द्वारा भोजन पेट में जाता है। इसके द्वारा भोजन पेट में चला जाता है। पेट का हम क्या करेंगे, पेट के अंदर पाचक रस होते हैं, इन पाचक रसों की सहायता से भोजन पचता है। छोटी आंत, छोटी आंत भोजन का अवशोषण करती है, तो ये वाला आ जाएगा पहले वाला। बड़ी आंत, इसके द्वारा अपचित भोजन से पानी अलग किया जाता है। मल द्वार का आ जाएगा दूसरे नंबर वाला, इसके द्वारा अपचित भोजन को शरीर से बाहर निकाल दिया जाता है। तो बच्चों इस तरह से सही मिलान कर सकते हैं। वीडियो रोक करके आप ये सब चीज़ें नोट कर सकते हैं। बच्चों जब हम कहते हैं कि हमारे मनपसंद खाने को देखकर हमारे मुंह में पानी आ गया, तो क्या आप जानते हैं उस पानी को क्या कहते हैं? उस पानी को कहते हैं लार अथवा सलाइवा। यही लार हमारे भोजन को नरम और मुलायम बनाती है और नरम और मुलायम बनाती है, जिसकी वजह से वो आसानी से भोजन नली के माध्यम से पेट तक चला जाता है। तो बच्चों ये थी आपकी ईवीएस की वर्कशीट। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।